इस वीडियो से आपका 24 नंबर बिल्कुल पक्का हो जाएगा कक्षा 10 गृह विज्ञान में। जी हाँ, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को महत्वपूर्ण लघु उत्तरीय प्रश्न बताने जा रहा हूँ। तो 24 नंबर का लघु उत्तरीय प्रश्न आता है, इस वीडियो को देखिए और इतने ही प्रश्न आज रात भर आप पढ़िए और कल जाकर छाप दीजिए। इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न बताए थे, आप उसको भी देख सकते हैं हमारे चैनल पर जाकर, ठीक है। वो 18 नंबर का है, 24 और 18 आपका कुल 42 नंबर आपका यहीं से हो जाएगा। उसके बाद एक और वीडियो में आपका पूरा पूरा क्लियर करा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपका पहला क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही छोटा आंसर लिखने वाला 4 नंबर का क्वेश्चन, कशेरुक दंड जिसे रीढ़ की हड्डी कहते हैं, इसका क्या कार्य है? तो सबको पता है सीधा रखने में ये काम करता है, ठीक है, उछलने कूदने में। तो ये बहुत चीज़ें यहाँ पर लिखी गई, जल्दी जल्दी इसको 3-4 बार पढ़ पढ़ कर रट लीजिए। दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सिलाई किट में रखी जाने वाली 4 वस्तुएं एवं उनके उपयोग। सबको पता होगा, बड़ी कैंची पहला वस्तु है, मिल्टन चाक, सुई और, अ, मीटरिंग इस, टेप जिसे फीता कहते हैं, और इसका क्या क्या उपयोग है आप सबको प-, पता ही होगा, एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला, क्षय रोग से पीड़ित व्यक्ति के भोजन में किन पौष्टिक तत्वों की प्रचुरता होनी चाहिए? तो यहाँ पर इसका पूरा आंसर दिया गया, छोटा सा, आप इसको याद कर लीजिए। अगला, वाहक चेक और रेखांकित क्रॉस चेक का संक्षिप्त परिचय दीजिए, ठीक है। तो ये वाहक चेक की परिभाषा लिख दीजिए और ये आपका रेखांकित चेक की प्या-, परिभाषा लिख दीजिए, आपका क्लियर हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, फर्नीचर, लकड़ी के फर्नीचर की सफाई किस प्रकार की जाती है, ठीक है। और शायद ये, अ, 30% जो को सिलेबस कटा था उसमें तो नहीं था ये, शायद ये क्वेश्चन आप मत याद करिए, हम तो कर रहे हैं। अगला, बैंक में कितने प्रकार के खाते खोले जा सकते हैं, संक्षेप में लिखिए। तो बैंक में खोले जाने वाले खातों की संख्या मुख्य रूप से 4 प्रकार की है। पहला चालू खाता, दूसरा बचत खाता, तीसरा समा, सावधिक खाता और चौथा आवर्ती जमा खाता। इस प्रकार से चालू खाता की परिभाषा यहाँ पर है, बचत खाता की, समाव-, समावधिक जमा खाता की और आवर्ती जमा खाता, सबकी परिभाषा लिखी गई, छोटी छोटी परिभाषाएं, आप इसको याद कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, काली खांसी के लक्षण और रोकथाम के उपाय। तो यहाँ पर आप पहले काली खांसी के बारे में थोड़ा सा बता दें, फिर लक्षण बता दें, फिर ये रोकथाम के उपाय बता दें, ठीक है, आपको मिल जाएगा 4 नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिलाई की किन्हीं 5 सामग्रियों के नाम। जो अभी आपने क्वेश्चन लिखा था वही यहाँ पर फिर से आ गया और इसमें एक नया चीज बढ़ा दिया गया, मिल्टन क्लॉथ, ठीक है। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। लकड़ी के फर्नीचर की सफाई किस प्रकार की जाती है, तो ये आप यहाँ पर बता लिख सकते हैं किस प्रकार से की जाती है। बजट बनाने के मुख्य उद्देश्य क्या है, तो आप यहाँ 6 उद्देश्य दिया गया, 4 भी लिख देंगे तब भी आपको नंबर मिल जाएगा। अ, यहाँ पर वस्त्र सिंचाई, वस्त्र सि-, सिलाई करने से क्या-क्या लाभ है, तो ये सारे लाभ यहाँ पर आपको दिया गया है छठो, आप इसको देख सकते हैं। नंबर नेक्स्ट, प्राकृतिक एवं कृत्रिम स-, अ, श्वसन क्रियाओं में क्या अंतर है, आप इसको पढ़ लीजिए और अच्छे से याद कर लीजिए, विज्ञान में भी ये पूछा जाता है।
अगला, कपड़ा काटने से पूर्व ड्राफ्टिंग बनाना क्यों आवश्यक है? तो यह आपके यहाँ पर है, चार बातें ध्यान दीजिए और ये आपके चार नंबर मिल जाएंगे इससे। अगला क्वेश्चन, बचत करना क्यों आवश्यक है? तो अभी इस तरह का क्वेश्चन मिला भी, ठीक है, क्यों आवश्यक, आप इसको पढ़ लीजिएगा। रेफ्रिजरेटर की सुरक्षा आप कैसे करेंगे, उत्तर आपका यहाँ छोटा छोटा दिया गया, आप इसको याद कर लीजिए। डेंगू के लक्षण और उपचार लिखिए, लक्षण ऊपर है उपचार नीचे, आप इतना लिख देंगे तो आपको चार नंबर मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ मलेरिया के बारे में, मलेरिया के कारण और बचने के उपाय, मरे तो आप यहाँ पर लिखा गया, आप इसको याद कर लीजिए। बजट एवं बचत से आप क्या समझती हैं, बचत सुरक्षित करने के दो उपाय लिखिए, तो इतना लिख दीजिएगा, ठीक है। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका यहाँ पर है, जो कि क्या लिखा है, हेपेटाइटिस के एक प्रकार और लक्षण लिखिए। तो हेपेटाइटिस यहाँ पर छह प्रकार का होता है, hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, D, E, G, ठीक है। और बी सर्वाधिक खतरनाक होता है, फिर लक्षण लिख दीजिएगा और यहाँ पर सामान्य लक्षण नीचे है ही आपके। फिर किन्हीं पांच, ये तो आपने पहले से ही पढ़ लिया। तो इस तरह से इतने क्वेश्चन अगर आप करके आते हैं तो पूरे पूरे नंबर आपको मिलेंगे। एक वीडियो और देख लीजिए, बस तीन वीडियो आप पढ़ लीजिएगा जितना इसमें लिखा है, यही बार बार रटिए और आपको और पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। थैंक यू सो मच, जय हिंद, वंदे मातरम। और कल सोल्यूशन सबसे पहले हमारे चैनल पर मिलेगा, इस बात का भी आप सब लोग ध्यान रखें।